सिरेनगर की कॉनश्ट्वेंसी से महमद अश्रफ मीर साब जैसे आप सब जानते हैं और साउथ अनतनाग राजोरी कानश्ट्वेंसी से जफर इकबाल माना साब नॉर्थ में कश्मीर में हमने कंडिडेट फील्ड नहीं किया है और मुझे आज खुशी होती है कहते हुए कि वी एक्स्टेंडिंग सपोर्ट तो पीपल्स कॉन्फरेंस लेड़ वे सजाद गनी लोन इन दे नॉर्थ पिछले चार साल में खासकर पांच अगस 2019 के बाद जैसा आप सब जानते हैं यह वाहिद जमात है यह वाहिद वो गृप पीपल है या पॉलिटिशन्स है जो सामने आए फिर एक जमात बनी और यह जमात किन हालात में बनी आप सब को पता है हमने चार साल में पीछे की तरफ नहीं देखा लोगों ने पहले पहले तो बहुत कुछ सुनाया लेकिन बाद में इतना महबबत दिया कि आज अगर आप देख रहे हैं कि एक पॉलिटिकल फोर्स अगर इमर्ज हुआ वो लोगों की मादद से इमर्ज हुआ और शायद यह पॉलिटिकल पार्टी ओंको लगता है कि इनका सपोर्ट भी जरूरी है मैं इसका श्रे लोगों को देता हूँ और अपने साथियों को देता हूँ जिनकी वज़ा से हमारी पहचान लोगों में बनी हैं चाहिए शायर सिरिनगर कानश्विन सी सिरिनगर हो साउथ हो या राजोरी हो या पुंच हो या जमू हो मैं लोगों से तर्खास करना चाहता हूँ क्योंकि आप आज यहां हैं एक बदलाव लाने की ज़ुरत है एक जो सियासत यहां रिवाइटी सियासत रही है जो इमोशन्स की सियासत रही है मैं मानता हूँ हम सबी शायद कहीं न कहीं जिम्मेवार हैं लेकर अगर हम सतर साल को भूल भी जाएं कि सतर साल हम सब आवारा गरदी में रहे लेकिन ये पांच साल तो कोई नहीं बूल सकता है पांच अगस आज पांच अगस के बाद जैसे तीन मेहीं ने कहीं सुनी नहीं गई कोई किसी का पता नहीं था कहां कौन है शायद आज तक लोग इन डिजार महीं होते मैं इस मोके पे लोगों को मुबारक बाद ही देना चाहता हूँ कि आप में से ही आपके ही लोग निकले और जो हकुमत हिंद ने 5 अगस 2019 को फैसला लिया 370 हटाने का जिसमें सबसे बड़ा असर हमारी लोगों नौजवानों पर पढ़ रहा था कि जमू कश्मीर की नोकरियां क्योंकि गिनी चुनी सरकारी यहां प्राइवट सेक्टर तो है नहीं वो भी हमें पूरे हिंदोस्तान के साथ शेयर करने सी हमारी जमीनों का मसला था कि यहां जमू कश्मीर की जमीने कोई ने खरीच सकता था हमें अपनी कल्चरल आइडेंटी थी रिजनल आइडेंटी थी तो उसका भी खत्रा था मैं इन साथियों को मुबारक बादी देता हूं और जमू कश्मीर के लोगों को मुबारक बादी देता हूं हम जब गए दिन के उजाले में वजीर अजब हिंद से मिले हम इस चीज़ से नहीं डरे कि हमें क्यों जाना है हमें क्यों मिलना है हम भी क् जमीनों का भी प्रोटेक्शन लाया और जाब्स का भी प्रोटेक्शन लाया अलम्दुल्ला मुबारक बादी इस कौम को जिसने हम पे वरोसा किया एक वोट नहीं अभी तक दिया उस चीज के लिए कभी हमने मांगा भी नहीं उस वकत भी जब हम निकले हम फी से भी लिल्ला निकले थे अपने लोगों के लिए आज भी हमारी सियासत फी से भी लिल्ला है कोई हम पावर के यह नहीं है कि भूखे नहीं है लेकिन यह ज़रूर है कि यह जो रिवाईती सियासत है जो रिवाईती सियासत दान है जुन्हें ने इन पांच सालों में भी बहुत गंदार ओल किया जब मों कश्मीर के लोगों को लेकर पांच साल के लिए हमने नैशनल कांफरंस के तीन उमेदवारों को पार्लिमंट में बेढ़ा पांच अगस्त 2019 जब हुआ पांच MP थे कश्मीर से तालोक रखते तीन नैशनल कांफरंस से दो पीडिपी से क्या किसी ने इस्तिफा दिया नहीं दिया अगर उन्होंने दिया होता शायद अपनी पार्टी बनने की जोरत ही नहीं पड़ती क्यों वो एक ऐसी आवाज जाती पूरी दुनिया में कि देखो साब जमो कश्मीर के लोग प्रोटेस कर रहे हैं उस डिसीजिन को जो वारत की सरकार ने मिजॉरिटी से लिया नहीं मानता हूं कि जब ही मिजॉरिटी उनके पास दिता भी लिया उन्होंने नहीं किया चलो हमने भी सोचा कुछ दिनों तक कि शायद वहां इसलिए रहे कि बात करेंगे लेकिन कोई बयान भी नही की गई हमने सोचा चलो हमारे कुछ लोगों को तो 2870 लोगों को तो हमने लाया रहा करके जब हमके प्राइम मिनिस्टर हो मिनिस्टर से मिले लेकिन अभी भी 1400 बच्चे हैं जिन मेंसे 700 बच्चे ऐसी जगों पर जिनको एक गंटे के लिए दिन की रोशनी दिखाई जाती है क्या उनको वापस नहीं लाना है क्या इन लीडरों ने कभी नहीं सोचा क्या इन MPO ने यह नहीं सोचा यह जरूरी है कि उनकी बात करें क्या फरक पड़ती है अगर वो वैसे वहां पारलेमेंट हॉल में ही होम मिनिस्टर और प्राइम मिनिस्टर से मिलते थे उसी में यह ब मैं नहीं कहता हूं कोई बड़ा प्रोजक्ट जिमें हजार, दसजार, वीसजार लोग लगे, अगर हम लोग कहीं आए तो आप प्रोजक्ट वैसे देखेंगे, लेकिन उन्होंने तो सब लोग नहीं लगाने का कोई प्रोजक्ट नहीं लाया, तो फिर किया क्या पांच साथ? क्या यह हमें हैं जमो कश्मीर के वासियों के उन्हें, उन्हें से पूछेंगे, नेशूल कानफेशन्स वालोग किया क्या? तन्खाल लेने के बिना किया क्या? अगर कुछ नें प्रोजक्ट नहीं किया, तो फिर किस लिए वोट दे दे दें? जो हमारा काम करे इसको वोट मिलना चाहिए, जो नहीं करेगा उसको किस लिए वोट चाहिए, आज यह कहेंगे, अब हम करेंगे, क्या करेंगे, पंच साल वही थे, पिर जैसे इंडिकेशन्स आ रहे हैं, जैसे आप ही मीडिया वाले सहरे हैं, रोस की शाय बाजपा की सरकार वापस आ रही है, जब ये पहले उन से कुछ नहीं करा सके तो आगे क्या कराएंगे अब ये कहते हैं जी हमें एक जमात का हिसा एक अलाइन्स का हिसा है जिस अलाइन्स का लीडर कहता है मेरा बैंक अकाउंट बांद है मैं बैंक अकाउंट नहीं कोल सकता हूँ मेरे तो 1400 बचे रहा होने हैं मेरे तो 37,000 ने बचन की रभेशी मेरी तो 35,000 न के ने लिए जिनको नोकरियां कमपेटिशन से मिली है मेरी तो स्ट्रेट हूड अभी वाकि है घर तो कितने चीज़ें बाकि है मैं तो अपने लिए नहीं निकला हूँ और मुझे अगर लोगों के लिए काम पूरे करने हैं और इस अपनी पार्टी के कोर एजेंडा को फुल्फिल करना है अपने लोगों का इन मकासिद को पूरा करने के लिए और इन मकासिद को अगर कोई और भी पूरा कर सकता है उसको हम सपोर्ट देंगे तब ही हमने डिसाइड किया कि हम सजाद साब को सपोर्ट करेंगे सजाद साब भी एक नई सियासत को रिप्रेजेंट कर रहे हैं अगर रिवाईती सियासत दानों को मेरा मशवरा बिन मांगे मशवरा मैं दूँगा अपने आपको रिटायर करो शायद आप लोगों के साथ वफा नहीं कर सके वफा का वादा निबा नहीं सके हमें अमन से जीने दो नहीं हमारे नवजवान के दिमाग में ये डालो कि साव साल की जंग लडनी है हमें कोई जंग नहीं लडनी है हमारा मुकदर 47 में डिसाइड हुआ हमारा मुकदर हिंदुस्तान के साथ लिखा गया ह और मैं आज भी कहूँगा बार बार ये कहूँगा हाँ गावी दिल्ली ने दिये मदावा भी उनसे ही मिलेगा मदावा ना लंदन में मिलेगा ना वाशिंग्टन में मिलेगा और ना इस्लामाबाद में मिलेगा वर मैं पूरी जम्हु कश्मीर के लोगों को अपीड़ करता हूँ विए हमारी जमाद जी इसने दिखाया है कि हम एक दिन भी घर नहीं बैठते हैं लोगों के मसलें मसा这里 सुनते हैं चाहे मैं दख्तर में बैठके सुनूँ, चाहे मैं फील्ड में जाके लोगों से मिलूँ, चाहे में जाके मिलूँ, लोगों के मासले मसाहिव हैं। और मैं यह भी यकीन दिलाना चाहता हूं जमो कश्मीर के लोगों को यह कोई खांदानी जमात नहीं है। कल आप किसी और अल्टाब उखारी के खांदान में से किसी और को नहीं देखेंगे, कोई और आम आदमी भी आसकता है। और यह आम आदमियों की पार्टी है, हम सब आम आदमी हैं। मुझे पुखता यकीन है कि वो इस जमाद के हाथ में और जहां इस जमाद के कहीं पर हम सपोर्ट किसी को करते हैं उनको उनके हाथ में वोड दे देंगे और हम इन्शालला लोगों को वादा करते हैं जो मैं हमेशा कहता हूँ हमारी वज़ा से कोई शर्मंदा जमो कश्मीर का नहीं होगा कोई भी वासी शर्मंदा नहीं होगा हम अपने नवजवानों को इजद वाली जिन्दगी चाहते हैं उनके लिए उनका फुर्वेकार दिन चाहिए वो भी उसी तरह से पूरे पूरे हिंडूस्तनमें जाकी अपना काम करें या सिर।फ़ करें जिस तरह कोई भी हंदूस्तानut का ना जो हमते हैं जिस तरह आ अधे गोमते हैं और फोवे कर ना पुरे बिश का पोस्टल तरोग कोनकिशा मैं हा साधीकिः जिन की एं सेम है जो पूरे हिंदुफ्तान की एस्पिरेशन से हैं. थैंक यू वेरी मुच, I am open to questions. स्वाम लेकुम. स्वाम भी मैं किसी अलाइन्स का हिसा नहीं हूँ, जिस दिन मैं अलाइन्स का हिसा पहनूँगा, I will reply. मैभुबा जी के कास बहुत सोहाने होते हैं, और सोहाने सपने उन्होंने 2019 में भी दिखा है हमें, जब उन्होंने PAGD बनाया, मैं शायद जवाब नहीं देना चाहता था, क्यों बहन है हमारी लेकिन पीजेजीडी को तोडने वाली भी वही हैं, एक लास्ट होब जमो कश्मीर के लोगों को हुई थी, शायद PAGD कोई वफा करें, बेवफा लोगों से वफा की तवक्का ना रखिए, आपको भी कहता हूँ. अधर साब, यहां पे बहुत सारे लिजर साफ ने पार्टिज आपके साथ मोझे लेए, उस्मान साब का डिस्ट्रिक प्रेजिएंट भी यही है, कहा हैं डिस्ट्रिक प्रेजिएंट साब, बांडी पोरा के, उस्मान साब की तबीयत कल शाम को खराब थी, और आप जो चाह आपको ज़से की वजा से नहीं हैं, मैं किसी की वजा से नहीं हूं, हम सब जब हैं तो अपनी पार्टी है, हम जब भी खरेंगे, तो वो मोती भी खरेंगे, तो मोती बिखरने कोई नहीं देता है इसी बात ने वो अंदर के हमारी बात हैं, फॉच्छी पॉइंट पॉइंट पूइंट इसनेट इसरिक्टे में पॉइंट हैं, जै तो सजाद घ्री नों की प्रेजम्हें भी हैं, एंका दिल मुछ से थोड़ा सा बहुत वसी है मैंने को television can this कि बड़ा दिल होना बीमारी मानी जाती है लेकिन हम तो दोस्ति हैं सब उसे भी मैं किस पिलीटिकल पार्टी कि किसी कि वहुआ परसेंच में नहीं हैं कभी कभी आप लोग तो नीडिया वाले खुश हो जाते हो जंग कराने में, यह कहता हूं ना कराओ यह जंग, क्यों? हम तो एक ही हैं, तुमने शाल, शाल, ब्योन, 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 तुई विज कुई नहीं, मता कर तो यह एक्सपोचु पनुन पान करा हूं. शाल, आँज साहज़्मा कामरा, जी सरु, अध़न करें मतार्ची जीजीजी आज़ साज़र, यह ब्योन, ढू मातार्ची जेता हैं, ग्रीन शायाज़ूर पर पुश्क्ता करीजी आजिकिन करें चारची तो पोडमृश्मा करें तो नह добавím, इमोशनली हमारे बच्चों को खर कि अब हम सब कहते थे नमालूम बंदुख मरदार कि इसी ने इसे लोग हमारे दोस्ति आतरोंगु को मौर सजोक के लोग आपके तो नामालूम बंदूग बरदार की पहले बार निशान दी हुई है अगर क्या आज दक हम मेंसे किसी को नामालूम बंदूग बरदार की निशान दी हुई थी अब वो खुदा जाने और होम मिनिस्टर जाने क्यों होम मिनिस्टर तो यह नहीं नहीं बोलेगा जो एमिनिस्ट अब बच्चा मारा है एक किडि़्टू वालों तुच गाट यह तो अशe मजाक वाली बात सो नहीं कि कमरे में बोली गे इसलिए मुद्व हमेशा है यह तो आप आप लोग आप लोगों की फीशन्सी थोड़ी काम नहीं थोड़ी सी काम है जाने की वह रोजा था उन्होंने खाना खाया मेरी तेबिया ठीक नहीं थी वैसे आप लोगों की इनफार्मेशन बड़ी वीग चलती है। आप तो ऐसे मेरी नेवर हैं कितनी बार वो मिले होंगे मेरे पास आते हैं सब मिलते रहते हैं इसमें क्या है सजाद साथ शाइद मैं नहीं बलाया होगा उनको और आप इसे प्रेस वालों में से भी किसी ने आपको बलाया होगा आप इन बलाई थोड़े आया होगा और कुछ थांक यू वेरी मुच